हेलो और वेलिकम तो यूर फेवरेट चानल ब्रेयो सुल्यूशन आज हम करेंगे क्वेशन आपर 16 यहां पर हमारे पास ना प्रॉपर्टी हमको यहां पता चलती है वो यह है कि अगर हम किसी दो नंबर का प्रोड़क निकालते हैं मतलब इन दो नंबर को अगर मैं इसा है भी यह नहीं तो देखो जब हम इन दोनों को मुल्टिप्लाए करेंगे 87 इंटु 145 तो हमारे पास जो आएगा 51621 तो देखो 87 के जो फैक्टर होंगे 3 से करेंगे 3 तूसर से 3 नाइंट वेंटी से लिए 29 वन्सर वेंटीन इसका मतलब 87 के फैक्टर हो जाएंगे 3 इ अब हुम निकालते है 145 के फैक्टर्स इसको मैं 5 से करती हूं 5 2s are 10 5 9s are 45 29 तो 149 5 can be written as 29 इंटु 5 तो यहां पहले तो इसका इसका HCF निकालते हैं क्या चीज़ कॉमन है 29 विट्वेंटीनिए चिए यहां होजाएगा थैक्छे अब हम इसका LCF निकालते हैं तो क्या प्रते हैं में पहले जो कॉमन है बोनिका लिख देते हम अब जो बसटा है जिसे 3 बचा यहां 5 बचा 3 multiply कर दो 5 x करते हैं क्ल्या करेंगे अब हम हम एच्छीएफ इंटू एलसीएफ कितना हो रहा है हैं एच्छीएफपल्टीनाइफ इंटू थिए इंटू फाइफ तो यह क्या हो जाता है 145 है ना 29 इंटो 3 करती हूं तो यह जाता है 87 इसका अंसर भी 12615 बार है मुटिप्लाय होके तो इसका मतलब यह हमने वेरिफाय कर लिया कि यह स्टेक्मेंट इस प्रू यह बिल्कुर सही है कि इन दोनों का मुटिप्लिकेशन इनका LCM बराबर होता है क्लेर चलो अब हम करते हैं इनका सेकिंड पार्ट यहां हमारे पास नंबर है 186 और 403 तो देखो 186 के लिए मैं फैक्टर निकालती हूं तो 29 जा 18 तू 3 जा 6 ठीके 33 जा 9 3 1 जा 3 31 ठीके अब मैं 403 का फैक्टर निकालती हूं तो देखो यह 2 से भी नहीं जा रहे हैं तो 403 का जो एक फैक्टर होता है वह होता है 30 तो देखो 186 की जो फैक्टर जाए वह 2 इन्टु 3 इन्टु 31 वह 403 की जो फैक्टर है वह 13 इन्टु 31 अब इसका अब मैं HCM निकालती हूं तो कितना हो जाएगा 31 ठीके और इसका अगर हम LCM निकालते हैं तो यह कितना हो जाएगा जो पहले कॉमन आया 31 वह लिख दो अब जो बचा है 2 बचा है वह उपर 3 बचा नीचे 13 बचा है अब देखो हम क्या करेंगे हैं हम यह देखते हैं क्या 186 इंटु 403 आप इस दा प्रोड़क्ट ओप इस तू नामबर्स क्या यह HCM इंटू LCM है तो 31 इंटू इसका LCM ठीके फिर देखो 31 इंटू 3 इंटू 2 sorry sorry 31 इंटू 2 इंटू 3 यह किसके बराबर होता है 186 के बराबर हमने मल्टिप्लाए कर रहा तो ठीक है और 31 इंटू 30 यह किसके बराबर है 403 के बराबर ठीक है तो यहां तो यही नामबर्स है इसका मतला yes again this statement is true कि दोलो नामबर्स का प्रोड़क उनके एक्ट्राब के बराबर होता है ठीक है क्लियर है चला अब हम करते हैं इसका next part आते थर्ड पास दिएभर 490 के हम factors निकालते हैं 5 से कट्कियों में इसको 5 9s are 45 बच्चा 4 5 8s are 40 ठीक है? 2 से कर लो 2 4s are 8 2 9s are 18 7 7s are 49 7 1s are 7 इसका मतलब 490 की फैक्टर्स क्या हो जाएगे? 5 into 2 into 7 into 7 ठीक है? अब हम 1 1 5 5 की फैक्टर्स निकालते है 5 2s are 10 5 3s are 15 5 1s are 5 ठीक है? अब इसका 3 से जाएगा 3 7s are 21 3 7s are 21 7 11 11 1s are तो 1 1 5 5 की फैक्टर्स क्या हो जाएगे? 5 into 3 into 7 into 11 ठीक है? LCS निकालो या पर LCS कितना हो जाएगा? जो दोनों में common 7 5 ठीक है? अब इसका LCS निकालते है है हम जो common है पहले तो बोलिक दो 7 दी दोनों में common है 5 दी दोनों में common है ठीक है? अब क्या क्या बचा? उपपर बचा 2 और 7 और नीचे क्या बचा? 11 और 3 ठीक है? अब हम क्या करेंगे? हम दोनों numbers का product देखते है क्या हो इनके multiplication की equal है? तो देखो 490 इन्टू 1155 क्या HCF उसमें मैंने LCM multiply करती हूँ मैं ठीक है मैंने क्या करा है? हम पर HCF और LCM दोनों हम multiply करके देखा है clear है? तो देखो इक चीज़ नोटेस करो 5 x 2 x 7 x 7 जब मैं यह multiply कर रही हूँ तो मेरे पास 490 आ रहा है तो मैं इसकी ज़गा 490 देखो चीज़? 5 x 7 x 3 x 11 जब मैं इन numbers को multiply कर रही हूँ तो मेरे पास number आ रहा है 1.55 तो देखो स्टेम आ रहा है और नहीं आ रहा है? इसका मतलब यह समारे स्टेटमेंट बिल्कुल सही होगा है यहां पर ठीक है? चलो अब हम करते हैं नेक्स कोश्ट है तेको कोश्ट नामबर 17 में क्या है? दप्रोड़क्ट आफ टू नंबर ज़गा नंबर ज़गा नंबर जिनका जो प्रोड़क्ट है वो कितना है? 2160 ठीक है? फिर यह कह रहा है कि यह HCF is 12 इसका HCF जो है वो 12 है तो हमें LCM फाइंड आउट करना है हमको पता है कि प्रोड़क्ट इपल टू HCF इंटू LCM अभी भी हमने करा है नहीं वाली चीज़ तो देखो कर हमें LCM फाइंड आउट करना है 2160 को डिवाइड कर देते हैं हम 12 से ठीक है? तो जब हम इसको 12 से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास आंसर आजाएगा इदर आंसर उल भी 118 ठीक है? ख्लेर है? तो इसका मतलब आपको उन दोनों नामगोस का LCM जो आजाएगा वह 180 आजाएगा ठीक है? ठीक है चला अब हम चल दें कुछ नामबर 18 पर दीक हो यह कह रहा है कि तो प्रोड़क्ट अफ टू नामबर जो दो नामबर है उनका जो प्रोड़क्ट है वह है 2560 ठीक? फिर यह कह रहा है इसको जो LCM है that is 320 हमें HCF find out करना है तो हमने पड़ा है प्रोड़क्ट इस एक्विल टू LCM इंटो HCF है कि ने? तो देखो प्रोड़क्ट यहां पर गिवेन है इतना LCM है 320 तो हमें HCF find out कर लें है नहीं? अगर में इसको 320 से divide कर लो तो पुझे HCF मिल जाएगा ना? देखो 0 से 0 गया ठीक है? तो आपका यहां पर answer आजाएगा 8 ठीक है? that means HCF is equal to 8 एर ठीक है? चलो अब हम चलते है पुझे नामबर 19 पर the HCM of two numbers is 145 तो देखो यहां पर गिवेन है कि जाए HCF है वार 145 गिवेन है ठीक है? और जो LCM है दोनों numbers का वो कितना गिवेन है? 2175 ठीक है? अगर एक नमबर 725 है तो दूसरा नमबर फाइंड आट करना है if one of the number is 725 तो we have to find out the other number ठीक है? वो समझो X मांग लो ठीक है? तो हमको पता है कि दोनों number का product ठीक? किसकी बराबर होता है? HCF into LCF है कि नहीं? ठीक है? आपको पता है नहीं तो बस हम लोसमें numbers लिपुट करने है तो यहां पर X की value क्या हो जाएगा? अगर मैं 725 इससे divide कर दूँ तो मुझे X की value मिल जाएगी? ठीक है? तो यहां पर जो आपकी value आएगी X की वो कितनी है आजाए कि जब हम इसको solve करें है तो 435 ठीक है? ठीक है? अब हम करते हैं अपना next question that is 20. the HCM of two numbers is HCM यहां पर दो numbers है जिनका HCM कितना given है? 131 और जो LCM है वो कितना given है? 8253 ठीक है? इफ वन आपकी नमबर इस 917 अगर इफ वाइफ नमबर इस 917 तो we have to find out the other number same way है जिसे अभी कराए हमने ठीक है? तो suppose कर लेते हैं कि एक number 917 और दूसरा number हमको find out करना है तो हमें पता है अगर हम दोनों numbers को product निकालते हैं तो वो 171 इंटू 8253 के बराबर होगा ठीक, clear? अब हम क्या करें? एकस को ज़ोड़ कर 917 से इसको divide कर ले ठीक है? तो जब हम इसको divide करेंगे तो हमारा answer आ जाएगा x is equal to 1179 यह ठीक है इसको solve करने पर चला अब हम करते हैं अपना question number 21 question 21 है you have to find out the least number divisible by देको यहाँ पर numbers है 15, sorry 15, 20, 24, 32 और 36 हमको एक सबसे छोटा ऐसे number निकालना है जो तीन उस numbers इस पांचों numbers है divisible हो तो मैं क्या करूंगे? एक LC निकाल लोगे, do is common multiple तो इस पांचों से ज़ोगा ना? ठीक, 5 से कर लेते हैं, 5 3s are 15, 5 4s are 20, 24 as it is आजाएगा, 32 as it is आजाएगा, 36 as it is आजाएगा, 3 1s are 3, 4 3 8s are 24, 32 ऐसी आजाएगा, 1 2, अब कर लो 2 से, 1 2 2s are 4, 2 4s are 8, 1 2 6 are 12, 2 6 are 12, ठीक, फिर कर लो 2 से, 1 1 2 8 3, ठीक, फिर 2 से कर लो, 1 4 3 ऐसी आजाएगा, 1 1 1 1 2 3 ऐसी रहेगा, 1 1 1 1 1 3 ऐसी रहेगा, ठीक, फिर 3 बंजा 3, 1 ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, एल से कितना हो जाएगा, 5, इन्टू 3, इन्टू 2, 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5, ठीक है, इन्टू ये वाला 3, लास्ट बाला, ठीक है, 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 ठ सब्सक्राइब करेंगे आपके पास आंसर कितना आजाएगा यह यह सबसे चुटा नामबर जिसको यह सारे नामबर डिवाइड करते हैं ठीक है चलो अब हम चलते हैं कोशन नामबर फ्वेंटीटीटीट सबसे चुटा नामबर जो अगर 25 40 और 60 से डिवाइड होता है तो नाइन रिमेंडर चोड़ता है चीक है क्लेर है तो इसका मज़र क्या है सबसे बाद गूंपर एल्सीम दे लो तुम तो मैं 5 से करते हूं 5 5 5 0 25 5 8 40 1 2 ठीक है 5 1s are 5 8 as it is 12 ठीक है 1 4 6 2 3 1 1 3 1 1 1 ठीक हो 5 2s are 10 5 2s are 10 2 3s are 6 तो यो जाएगा 600 सबको मुल्टिप्लाय करा तो यहां का आया 600 इसका मतलब 600 इक ऐसा नंबर है ठीक है जो एक सबसे कम्प्लीट्ली डिविजबिल है ठीक है लेकिन यह कह रहा है कि वह नंबर निकालो जो इस नंबर को डिवाइड करें तो 9 रिमेंडर है इसका मतलब अगर मैं इस नंबर में 9 आइड करते हूं तो अब रिमेंडर 9 आएगा अब तो यह इससे बड़ा हो गया है कि ने तो आपका आंसर हो जाएगा 609 इसका नेक्स कोश्चिन है फाइंन इसके डिविएग गजएगे लिएब टिकइए सबसे छोटा फाइग डिजित नंबर जो एग्जेकटली डिविएब गजएग्जिएब कर्यव अर्टेशलिक है ठीक, 2-8s are 16, 2-9s are 18, 1-2, 1-5, ठीके, 2-4s are 8, 9 as it is, 2-6, 15 as it is, 2-2s are 4, 9 as it is, 2-3s are 6 of 15, ऐसी, 2-1s are 2, 9, 3, 15, 3 से कर लो, 1, 3-3s are 9, 3-1s are 3, 3-5s are 15, फिर 3 से कर लो, फिर 5 से कर लो, है, ठीके, तो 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 एंटो 2, इंटो 2, इंटो 2, इंटो 2, इंटो 3, इंटो 5, तो यह आगे है, 720, इसका मज़ब क्या हुआ, इन सबसे 720 कैसा नामबर है, यह सबसे डिशिबल है, लेकिन हमको चाहिए 5 डिजिट नामबर, तो या तो मैं इसमें कुछ मुछ मल्टिप्लाइ से इसको डिवाइड करते हूं, तो मैं यह नामबर डिवाइड करते हूं, 1, 2, 3, 4, 5, सबसे छोटा 5 डिजिट नामबर यह है, तो देखो, हम अगर इसको डिवाइड करते हैं, तो यह जाएगा 720 के माइनस करो इसको, तो आपके पास मिल जाएगा, 280, यह 0 नीचे आएगा, पिर इसको 3 से मल्टिप्लाइ करो, ठीके, तो यह जाएगा, 0, 6, 3, 721, ठीके, सहे, यह आपका आजाएगा, 640, देखो, अभी यह छोटा पढ़ रहा है, थोड़ा सा, 640 जो इससे थोड़ा छोटा है ना, 720 से, अगर यह थोड़ा सा बढ़ा होता है, तो यह एग्जैक्ली इस नंबर में 80 आज़ करो, तो अब यह कंप्लीटली डिविजबल है, तो हम क्या करेंगे, 10000 में 80 आज़ कर देंगे, यह आंसर विल भी 1080, इसका मतलब यह सबसे चुटा 5 डिजिट नंबर है, that is completely divisible by all those 3 numbers, 4 numbers, ठीके, clear it, यह होगी complete question number, 23rd, ठीके, चलो, we'll move on to question number 24th in the next video, थांकियो, थांकियो, थांकियो फो वाचिंगे नो, सो लिचे नावे वीडियो पसंद आ रहे हैं, प्लीज चैनल को एक लाइक जरूर देना, थांकियो सो मच,